जापानी कार कंपनी Honda जल्द ही भारतीय बाजार में नया एक्टिवा ला सकती है। एक्टिवा 7G में मौजूदा वर्जन के मुकाबले कई बड़े बदलाव किए जा सकते हैं। हम इस खबर में बता रहे हैं कि नए honda Activa 7G में कंपनी की ओर से क्या बड़े बदलाव किए जा सकते हैं। इंजन में होगा बदलाव। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Honda की ओर से जल्द ही एक्टिवा का नया वर्जन लाया जा सकता है। कंपनी एक्टिवा 7G को भारत में पेश करने की तैयारी कर रही है। इसमें सबसे बड़ा बदलाव इंजन में हो सकता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी 7G Activa में पेट्रोल इंजन के अलावा हाइब्रिड इंजन दे सकती है। इसमें 109 सीसी का हाइब्रिड इंजन दिया जा सकता है, जिसे एक बैटरी से जोड़ा जाएगा। फोटो सोशल मीडिया। अगर कंपनी की ओर से नए एक्टिवा 7G में हाइब्रिड इंजन दिया जाता है तो निश्चित तौर पर स्कूटर का एवरेज काफी बेहतर हो जाएगा। हाइब्रिड के साथ ही कंपनी नए एक्टिवा में आइडल स्टॉट स्टॉप तकनीक को भी दे सकती है, जिससे स्कूटर थोड़ी देर खड़े रहने पर बंद हो जाएगा और क्लच दबाते ही स्टार्ट हो जाएगा। इससे भी एवरेज में सुधार होगा। फोटो सोशल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी एक्टिवा 7G में मौजूदा के मुकाबले ज्यादा चौड़े टायर्स दे सकती है। बड़े व्हील्स और ज्यादा चौड़े टायर्स की बदौलत स्कूटर की हैंडलिंग में काफी सुधार हो सकता है। सोशल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एक्टिवा 7G में नया और बेहतर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया जा सकता है। मौजूदा एक्टिवा में एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया जाता है, लेकिन नए एक्टिवा में कंपनी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को दे सकती है। इससे न सिर्फ दिखने में बेहतर होगा बल्कि अन्य कंपनियों के स्कूटर की तरह ही एक्टिवा भी अपडेट होगा। इसके अलावा कंपनी इसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, हाइब्रिड स्विच जैसे कई फीचर्स को भी ऑफर कर सकती है। सोशल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी की ओर से एक्टिवा के डिजाइन में ज्यादा बदलाव नहीं किया जाएगा। आमतौर पर अभी तक एक्टिवा के मूल डिजाइन में कंपनी की ओर से कोई बदलाव नहीं किया गया है। पहली जनरेशन के एक्टिवा से लेकर मौजूदा एक्टिवा का डिजाइन करीब करीब एक जैसा ही रहा है।